Back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी अपडेट जो है निकल के आ रही है टर्म वन के रिजल्ट को लेकर। जी हाँ, लाखों स्टूडेंट जो है टर्म वन के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से, लेकिन टर्म वन का जो रिजल्ट है वो भैया लापता है, किसी को कुछ नहीं पता कि रिजल्ट जो है कब आने वाला है। खुद cbse को नहीं पता कि रिजल्ट जो है कब आने वाला है। लेकिन गाइज cbse के जो ऑफिशियल हैं, आपके एग्जामिनेशन कंट्रोलर जो डॉक्टर संयम भारद्वाज हैं, आखिर उन्होंने जो है रीज़न बता ही दिया है कि भैया ये रीज़न है, इन इन रीजन्स की वजह से जो है आपके रिजल्ट के अंदर जो है वो डिले हो रहा है। तो आखिर उन्होंने क्या क्या रीज़न बताए हैं, बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनेंगे कि आखिर रिजल्ट आपका जो है अभी तक क्यों नहीं आया है, ऐसा क्या हो गया कि भैया हर हर बोर्ड ने जो अपना रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया, लेकिन cbse का रिजल्ट जो है फैब आ चुका है, अभी तक जो है यहाँ पे रिजल्ट जो है वो नहीं आया है। तो उन्होंने जो रीज़न बताए हैं वो रीज़न बताए हैं सारा का सारा, वो है क्वेश्चन पेपर और ओएमआर शीट। जी हाँ दोस्तों, जो आपका जो रिजल्ट है वो डिले होने के जो चांसेस हैं, वो जो डिले जो हो रहा है उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है जो आपका क्वेश्चन पेपर आया था, आप भी जानते हैं उस क्वेश्चन पेपर के अंदर सबसे पहली बात तो कुछ कुछ क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चनों के अंदर मिस्टेक था, ठीक है, सबसे पहली बात तो। दूसरा जो रीजन था कि जो क्वेश्चन था भी, चलो क्वेश्चन ठीक था, तो उसके अगर जो ऑप्शन थे वो गलत थे, ठीक है, या कुछ कुछ क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन थे वो सिमिलर थे, ठीक है, या चौथा चलो क्वेश्चन भी ठीक था और एमसीक्यू भी ठीक थे, लेकिन जो उसके साथ ऑप्शन में दे रखे थे, लेकिन जो आपकी मार्किंग स्कीम के अंदर आंसर दे रखा था वो गलत था। तो चार रीजन है। सबसे पहली बात तो एक तो आपके क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक थी, ठीक है, दूसरा आपका जो है जो ऑप्शंस दे रखे थे किसी किसी क्वेश्चन में वो ऑप्शन गलत थे, तीसरा किसी के ऑप्शन सिमिलर थे, और चौथा चलो क्वेश्चन भी ठीक है तो मार्किंग स्कीम के अकॉर्डिंगली जो आंसर है वो जो है बिल्कुल आपके अलग थे। तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से अब होता क्या है, देखो यहाँ पे सीधा सीधा सीएम भारद्वाज जी ने क्या बोला कि भैया एक एक बच्चे के पास जो है ना पाँच से सात सब्जेक्ट है, ठीक है, टर्म वन के अंदर एक एक बच्चे के पास पाँच से सात सब्जेक्ट हैं, जिसकी वजह से हर क्वेश्चन पेपर के अंदर जो है प्रिंटिंग मिस्टेक है या क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक है या मार्किंग स्कीम के अंदर मिस्टेक है। लेकिन हमें जो है भाई हर बच्चे के जो है मिनिमम थर्टी क्वेश्चन जो है वो तो करेक्ट करने ही करने हैं, ठीक है। अब जो है ऐसी सिचुएशन के अंदर जो इवैल्यूएशन का जो प्रोसेस है, अब मैनुअली अब उनको चेक करना पड़ रहा है कि भैया चेक हो गया, लेकिन एक बार दोबारा मैनुअली जो है उसको चेक करना पड़ रहा है कि आखिर किसी भी बच्चे का कोई गलत क्वेश्चन जो है वो गलत ना हो जाए, मतलब कोई सही क्वेश्चन जो है वो गलत ना हो जाए और सही सभी बच्चों को जो है फेयर मार्क्स जो है मिल सके। फेयरनेस यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि भैया किसी का भी जो है गलत ना हो जाए। जैसे कि मान लीजिए हर बच्चे के पास अलग अलग सेट आया, मान लीजिए एक बच्चे के पास सेट ए है और एक बच्चे के पास सेट बी है, ठीक है। अब मान लो सेट ए के अंदर जो है तीन क्वेश्चनों के अंदर मिस्टेक थी और सेट बी के अंदर जो है एक ही क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक थी। तो अगर cbse चाहता तो ऐसा भी कर सकता था कि भाई सभी को जो है बोनस मार्क्स दे दें कि भाई स-, कि किसी का जैसा भी पेपर हो प्लस थ्री प्लस थ्री करके प्लस फोर करके सबको बोनस मार्क्स दे देता। तो लेकिन गाइस ये तो गलत होता ना। अब भाई सेट वन वाले के बच्चे के पास एक क्वेश्चन गलत है और सेट टू वाले के पास तीन क्वेश्चन गलत है, लेकिन दोनों को मार्क्स जो है वो बराबर मिल रहे हैं, तो ये चीज़ गलत हो जाती। तो भैया इसी वजह से सारी की सारी आंसर शीट जो है आपकी O M R sheet जो है उसको मैनुअली जो है इवेल्युएशन किया जा रहा है। इस वजह से आपका जो है जो रिजल्ट है उसके अंदर डिले हो रहा है। दूसरा जो क्वेश्चन है जिसकी वजह से डिले हो रहा है वो है गाइज ओ एम आर शीट। जी हाँ, अगर नॉर्मल ओ एम आर शीट होती तो उसको हम जो है मशीन से चेक कर सकते थे, लेकिन जो आपको भी पता है जो cbse की ओ एम आर शीट थी वो थोड़ी डिफरेंट थी, थोड़ी स्टार वगैरह वगैरह अलग से उन्होंने जो है ओ एम आर शीट को किया था, जिसकी वजह से मशीन से जो है स्कैन ओ एम आर शीट नहीं हो पाएगी, उसको जो है मैनुअली जो है चेक करना पड़ेगा ओ एम आर शीट को। तो भैया मैनुअली जो है तीस से चा-, तीस से पैंतीस लाख लोग जो बच्चे जो हैं इन्होंने एग्जाम दिया, वो उन तीस से पैंतीस लाख बच्चों के पास एक एक के पास पाँच से सात सात सब्जेक्ट हैं, तो सोचिए आप कितने आंसर शीट्स को जो है मैनुअली चेक करना पड़ेगा। तो भाई रिजल्ट में जो है वो डिले होना ही होना है। अगर गाइस क्वेश्चनों के अंदर मिस्टेक नहीं होती, मार्किंग स्कीम के अंदर मिस्टेक नहीं होती, ठीक है, तो आपका रिजल्ट जो है अभी तक आ जाता। तीन बेसिकली जो बड़े बड़े रीजन है, पहला क्वेश्चन के अंदर अगर मिस्टेक ना होती, दूसरा जो ऑप्शंस दे रखे थे उसके अंदर अगर मिस्टेक ना होती, मार्किंग स्कीम के अंदर अगर मिस्टेक नहीं होती, ठीक है, और आपकी ओ एम आर शीट जो है वो नॉर्मल वाली होती, अगर ये सारी चीज़ें होती तो आपका जो रिजल्ट है वो अभी तक डिक्लेयर हो जाता, इतनी अभी तक आपको प्रॉब्लम ही फेस नहीं करनी पड़ती, अभी तक आपका टर्म टू का डेट शीट वगैरह सब कुछ आ जाती। बट ये कुछ सारे सर्कमटेंसेज हैं जिसकी वजह से अभी तक आपका जो है रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो पाया है। और अभी भी जो आपके संयम भारद्वाज हैं उन्होंने कोई प्रॉपर डेट नहीं बताई है कि हाँ जी अब जो रिजल्ट है ये इस डेट पे आ जाएगा, उन्हें खुद नहीं पता कि रिजल्ट जो है कब आएगा, लेकिन जब भी आएगा उनको जो है फेयर रिजल्ट आएगा, सब बच्चों को जिस जितने मार्क्स मिलने चाहिए, ठीक है, कोई स्पेसिफिक डेट जो है अनाउंस नहीं करी है, लेकिन जब भी आएगा, जब भी आएगा तो भैया उसमें जो है सभी बच्चों को फेयर मार्क्स मिलेंगे जिसके जितने बनते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो है बहुत ही ज़्यादा बड़ी अपडेट यहाँ पे निकल कर आ रही है। आखिर एग्जामिनेशन जो कंट्रोलर थे संयम भारद्वाज, उन्होंने बता ही दिया है कि भैया अगर यही चीज़ एक ऑफिशियल, अ, पब्लिक नोटिस करके अगर कर देते तो बच्चे जो है परेशान ही नहीं होते, ठीक है। अगर यही चीज़ बता दें भाई लाखों बच्चों महीनों से जो है इंतजार कर रहे हैं, यही चीज़ अगर एक बार एक वैसे तो भाई दुनिया भर के जो है ट्विटर पे करते ही रहते हैं, अगर यही चीज़ एक बार ट्वीट करके बता ही देते तो बच्चे इतने परेशान नहीं होते, है ना। आप मुझे कमेंट्स में कमेंट करके बताइएगा कि क्या cbse को ये बताना था या नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.